हेलो एवरीवन, तो मैं आपको इस वीडियो में पूरा biology class 12 cbse का class 12 का biology का जो आपका पेपर हुआ है आज का, उसका पूरा कंप्लीट answer key मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इसलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और जितना हो सकता है आप लाइक करना और सभी अपने दोस्तों में इसको शेयर कर देना। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आपका Set 2। जिन जिन बच्चों का Set 1 मिला है, Set 2 मिला है या फिर Set 3 मिला है, तीनों बच्चों जो है ना इस सेट को आपको मैच कर लीजिएगा, क्योंकि तीनों सेट में जो क्वेश्चन रहेंगे वो सेम रहेंगे, बस आपका जो क्वेश्चन का नंबर है वो इधर उधर हो सकता है। तो Set 1, Set 2, Set 3 सभी बच्चे इस वीडियो को देखिए और अपना answer जो है वो मैच कर लीजिए। ये Set 2 का कोड नंबर 57/4/2 है। ओके, कोई बात नहीं, आपका Set 1 और Set 3 का भी क्वेश्चन जो है इसी से आपका मैच कर जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सबका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। सबसे पहले हम लोग देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं सबसे पहले। तो देखिए यहाँ सेक्शन ए में जो क्वेश्चन नंबर 1 है, in a fertilized ovule of an angiosperm the cell in which N, 2n and 3n conditions respectively occur are. तो इसका answer क्या हो जाएगा आप जल्दी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। आप मुझे कमेंट करके भी बताना कि इसका answer क्या हो सकता है। तो ऑप्शन ए है, बी, सी, डी है, तो इसमें से आपका कौन सा answer होगा? तो इसमें जो आपका answer होगा वो हो जाएगा आपका एंटीपोडल जाइगोट एंड इंडोस्पर्म हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है ना इसका सही answer होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही होगा। ओके, कमेंट करके बताना आपने क्या किया है answer. तो इसका क्वेश्चन नंबर 1 का ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही answer होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में है Turner's, Turner's syndrome in human occurs due to. तो इसका answer क्या हो जाएगा, जो टर्नर सिंड्रोम होता है उसका रीज़न क्या है ह्यूमन में? तो इसका जो सही answer है वो क्या होगा कमेंट करके ज़रूर बताना। इसका जो सही answer है ना वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही answer होगा। Option number A aneuploidy, option number A जो है इसका सही answer होगा। कमेंट करके बताना आपने क्या किया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, Which of the options has correct identification of P, Q and R in the illustration of central dogma given below? देखिए इसमें P, Q, R, ये जो P है ना, P है, Q है और ये R है, ये क्या आपका जो है वो आइडेंटिफाई कर रहा है, आपको इंडिकेट कर रहा है, ये आपको बताना है। तो कमेंट करके बताओ आपने क्या जो है मार्क किया है। तो इसमें ऑप्शन आपका दिया गया है, देखिए चार चार ऑप्शन है, इसमें से क्या हो सकता है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना क्या हो किया आपने। तो देखिए इसमें जो सही answer हो जाएगा ना वो हो जाएगा आपका पी रेप्लिकेशन, पी जो है वो रेप्लिकेशन को दिखा रहा है और क्यू जो है वो M R N A, M Q जो है वो एम आर एन ए को डिनोट कर रहा है और आर जो है वो ट्रांसलेशन को डिनोट कर रहा है। ओके, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही answer होगा। 3 का ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट answer है। कमेंट करके बताना आपने क्या किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये। देखिए, study the following diagram of transverse section of a young anther of an angiosperm. यानी कि ये एक क्या है, एक ट्रांसवर्स सेक्शन किया गया है ये एंथर का, यंग एंथर का। तो आपको एंजियोस्पर्म को जो है ना, एंजियोस्पर्म का, तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ए बी सी।
ए क्या है, बी क्या है और ये सी किसको इंडिकेट कर रहा है, तो आपने क्या किया है कमेंट करके जरूर बताओ। देखिए यहाँ काफ़ी आसान है ये क्वेश्चन। ए जो है एंडोथेलियम, एंडोथेसियम को डिनोट कर रहा है, बी जो है वो पॉलन ग्रेन, ये क्या है पॉलन ग्रेन है, पॉलन ग्रेन को डिनोट कर रहा है, सी जो है कनेक्टिव को डिनोट कर रहा है। ओके, तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है आपका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका सही आंसर होगा। कमेंट करके जरूर बताना आपने क्या किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग चेक करते हैं। Question number five, select the option that gives the correct identification of ovum, morula and आपका blastocyst in a human female reproduction system as shown in the following diagram. देखिए ये ह्यूमन जो आपका फीमेल है उसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपका लेफ्ट साइड का दिया गया है, इसमें आपको बताना है। देखिए इसमें जो सही आंसर है ना आपका, आपका सही आंसर जो है, देखिए ए जो है क्या है ओवम है, बी जो है वो मोरूला है और जी जो है वो ब्लास्टोसिस्ट है। ओके, जी जो है वो ब्लास्टोसिस्ट है। इसमें जो आपका सही आंसर होगा ना वो हो जाएगा आपका option number B. Option number B जो है आपका सही आंसर होगा, ovum A, morula B, blastocyst G. Okay, तो इसका सही आंसर जो है वो बी हो जाएगा फाइव का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को चेक करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स को। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको क्या करना है, मैच करना था, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है आपको मैच करना है। यहाँ पर देखिए study the table given below. Contraceptive, यहाँ पर कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का नाम दिया गया है, द पील, कंडम, वासेक्टोमी और कॉपर टी, और मोड ऑफ एक्शन, सबका क्या क्या एक्शन होता है आ, ये में, तो आपको इसमें चेक करना है। तो देखिए इसका सही आंसर आप मुझे कमेंट करके जो बताओ, सिक्स का सही आंसर क्या किया आपने। तो इसमें जो सही आंसर है ना वो पिल का हो जाएगा, इनहिबिट्स ओवुलेशन, और आपका आ, इसका हो जाएगा prevent sperm reaching cervix. Okay, और आ, ये इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number C. Option number C जो है आपका सिक्स का ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही आंसर होगा। ओके, कमेंट करके जरूर बताना आपने क्या किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सेवन नंबर, काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये। Identify the category of genetic disorder deficted in the pedigree chart given below. तो देखिए इसका जो सही आंसर है सेवन का, कमेंट करके बताओ आपने क्या किया है सेवन का। सेवन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका, देखिए ऑप्शन चार चार ऑप्शन है, एक में है एक्स लिंक्ड रिसेसिव, एक में है एक्स लिंक्ड डोमिनेंट, एक में है ऑटोसोमल रिसेसिव रिसेप्स, एक ऑटोसोमल डोमिनेंट। तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर है एक्स लिंक्ड रिसेसिव, यानी ऑप्शन नंबर ए, सेवन का ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। ELISA technique is based on the principle of, ELISA technique आपने पढ़ा होगा, एलिसा टेक्निक जो है वो आ, उसका जो प्रिंसिपल है वो किस पर बेस्ड होता है, तो जल्दी बताइए। इसमें चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है डीएनए रेप्लिकेशन, सेकंड है एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन, बी है पैथोजेंस एंटीजन इंटरेक्शन और डी है आपका एंटीजन प्रोटीन इंटरेक्शन। क्या हो जाएगा इसका answer कमेंट करके जरूर बताओ। इसका एट का जो answer है, एट का सही answer हो जाएगा antigen antibody interaction. Option number B जो है इसका सही answer होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है सही answer होगा क्वेश्चन नंबर एट का option number B. Next question number nine को चेक करते हैं। Homologous organs indicate, homologous organ जो है ना वो किसको इंडिकेट करता है? होमोलोगस जिसको हम लोग हिंदी में समझात अंग बोलते हैं, होमोलोगस ऑर्गन्स किसको इंडिकेट करता है? होमोलोगस ऑर्गन्स। तो देखिए चार ऑप्शन है, convergent evolution, divergent evolution, adaptive radiation और नेचुरल सिलेक्शन। तो क्या होगा इसका answer? तो इसका answer जो है वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को टेन को देखते हैं। टेन नंबर में है the molecular, uh, scissors, the molecular scissors fall in the category of. चलिए चार ऑप्शन है, क्लेविंग एंजाइम, इंडोकुलर, इंडो, इंडोन्यूक्लियस और आपका है एक्सोन्यूक्लियस और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स। टेन का जो answer कमेंट करके जरूर बताओ टेन में आपने क्या किया है। टेन में जो सही answer है ना इसका हो जाएगा आपका option number D. Option number D जो है आपका सही answer होगा, रेस्ट्रिक्शंस एंजाइम, रेस्ट्रिक्शंस एंजाइम जिसको हम हिंदी में प्रतिबंधन एंजाइम बोलते हैं। ओके चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन में है which, which of the chromosomes in a human possess that, uh, the least number of genes. Which of the chromosome in a human possess the least number of genes. चलिए पहला ऑप्शन में है twenty first chromosome, sixteenth chromosome, X chromosome और वाई क्रोमोसोम। कमेंट करके बताओ आपने क्या किया है। इसका जो सही answer होगा X chromosome, option number C हो जाएगा, एक्स क्रोमोसोम जो है वो सही answer होगा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ओके ट्वेल्व नंबर जो है आप मुझे कमेंट करके बताओ, मैं इसका answer नहीं बताऊंगा, मुझे कंफ्यूजन है इसलिए ओके मैं रॉन्ग नहीं बताऊंगा। आप कमेंट करके बताओ कि ट्वेल्व का आपने कौन सा answer किया है। देखिए साइक्लोस्पोरिन ए है, स्टेटिन्स ए है, स्टेरोकाइनेज है और पेनिसिलिन है। आपने क्या मार्क किया है कमेंट करके जरूर बताना। थर्टीन में देखिए चार क्वेश्चन आपका असर्शन और रीज़न का है। चलिए इसको हम लोग देखते हैं, असर्शन और रीज़न का। ओके चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक भी जरूर करना। ओके चूँकि इसका पूरा एक्सप्लेनेशन मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। चलिए थर्टीन नंबर को हम लोग देखते हैं। थर्टीन में है आपका assertion, plasmids are autonomously replication circular extra chromosomal DNA, assertion में है। और आपका नेक्स्ट है reason, plasmids are usually present in eukaryotic cells. चलिए तो इसका answer क्या हो जाएगा, ए जो है आपका ट्रू है, ए क्या है आपका ट्रू है, और आर जो है ना plasmids are usually present in eukaryotic cells, नहीं ये फॉल्स है आपका। ओके तो आपका जो ऑप्शन नंबर सी है इसका सही answer होगा, ऑप्शन नंबर सी। थर्टीन का ऑप्शन नंबर सी जो है आपका क्या होगा, सही answer होगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग चेक करते हैं ऐसा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। आ, Patents are granted by government to an inventor. और रीज़न में चलिए इसका जो है ना 14 का देखिए बिल्कुल सही है, ये ट्रू है, ये असर्शन जो है आपका ट्रू है। Patents prevents other forms of commercial use of an invention, ये भी ट्रू है। चलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ना आपका ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। 14 का ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर है। ए और असर्शन और रीज़न दोनों जो है वो ट्रू है। रीज़न जो है बेस्ट एक्सप्लेन कर रहा है आपका असर्शन का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग चेक करते हैं। Question number 15, assertion a given figure species can be pollinated only by its partners swabs. तो बिल्कुल ट्रू है ये। चलिए और रीज़न में है आपका the swab pollinates the figure inflorescence while searching for suitable egg laying sites, बिल्कुल सही है, ट्रू है ये। ओके, चलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। 15 का जो है ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही होगा। कमेंट करके जरूर बताना आपने क्या किया है। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही होगा 15 का। 16 को हम लोग चेक करते हैं। असर्शन है some aquatic ecosystem have inverted biomass pyramids, बिल्कुल ट्रू है ये। और रीज़न में है more energy is required by the organism occupying higher trophic levels, ये भी ट्रू है। तो चलिए आ, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, इसका भी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर होगा। कमेंट करके जरूर बताना आपने कितना सही किया और कितना राइट किया है। तो मैंने आपको 16 जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बता दिया। सेक्शन बी का आंसर लेने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए आप मुझे कमेंट करके बताओ। आप कमेंट अगर आपका ज़्यादा से ज़्यादा आएगा तो मैं आपको आगे का सॉल्यूशन जो है आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं फिर हम जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।